स्वागत है आप सबका SG Food World में। एक बार फिर मैं लौटी हूँ एक नई Tasty delicious recipe के साथ, जिसका नाम है Stuff pizza Kulcha. बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आने वाली है। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। चलिए शुरू करते हैं Stuff pizza Kulcha बनाना। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए तीन medium size अनियन, जिसे बारीक काट लेंगे, यानी कि चॉप कर लेंगे। एक हरी शिमला मिर्च, जिसे लंबे बारीक पीसेस में कट कर लेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। आधी पीली शिमला मिर्च और आधी ही लाल शिमला मिर्च, जिसे लंबे बारीक पीसेस में कट कर लेंगे। अगर आपके पास लाल और पीली शिमला मिर्च नहीं है तो आप हरी शिमला मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब लेंगे एक स्मॉल कैरेट, जिसे ग्रेट कर लिया है हमने। एक चौथाई कैबेज, इसे भी ग्रेट कर लेंगे। और लिया है ग्रेट किया हुआ पनीर 100 ग्राम। आपकी सहूलियत के लिए मैं सारे ingredients with quantity recipe box में मेंशन कर दूंगी। इंग्रेडिएंट्स सारे रेडी हैं, तो चलिए बनाते हैं इसकी स्टफिंग। नॉन स्टिक पैन लेंगे, फ्लेम ऑन करेंगे। अब ऐड करेंगे दो टीस्पून रिफाइंड ऑयल। फ्लेम को स्लो टू मीडियम पे रखेंगे। रिफाइंड ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो इसमें ऐड करेंगे सरसों एक चौथाई टीस्पून। स्टर करेंगे और साथ ही साथ डालेंगे एक चौथाई टीस्पून राई। अब डालेंगे चॉप किया हुआ अनियन जो हमने ऑलरेडी तैयार करके रखा है और स्टर कर लेंगे अच्छे से। फ्लेम को स्लो टू मीडियम पे ही रखना है। प्याज को एक मिनट के लिए स्टर करना है जब तक इसका कच्चापन नहीं चला जाता। आप देख सकते हैं कलर थोड़ा बदल गया है, ट्रांसलूसेंट सा हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम शिमला मिर्च, मिक्स करते जाएंगे। अच्छे से मिक्स हो जाए तो डाल देंगे कैरेट ग्रेट की हुई।
साथ ही साथ डाल देंगे कैबेज। स्टर करेंगे। एक बार अगर ये रेसिपी आप ट्राई कर लेंगे तो बार बार बनाएंगे घर पे। बहुत ही Tasty recipe है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और चलिए इसमें ऐड करते हैं सारे मसाले। सबसे पहले डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक। यहाँ मैंने लिया एक टीस्पून नमक, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई टीस्पून Lal Mirch, मिक्स कर लेंगे। एक टीस्पून Dhaniya powder, एक चौथाई टीस्पून Kali Mirch. स्टर करेंगे अच्छे से। तकरीबन 10 मिनट बाद आप फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और एक लिड से पैन को कवर कर देंगे। दो से चार मिनट में आपकी स्टफिंग जो है वो बिल्कुल तैयार हो जाएगी। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ये स्टफिंग। अब स्लो फ्लेम पर तवा गरम कर लेंगे। जितनी देर में तवा गरम होता है हम कुलचा रेडी कर लेते हैं। मार्केट में ये कुलचे ईज़िली अवेलेबल हैं। एक कुलचे को आधा कर लेंगे। एक साइड पे लगाएंगे आप Pizza topping. नाइफ़ की मदद से Pizza topping स्प्रेड कर लेंगे। कुलचे के दूसरे हिस्से पे लगाएंगे Mayonnaise. अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे नाइफ़ से। कुलचा की स्टफिंग जो हमने रेडी की थी वेजिटेबल्स को सौटे करके, वो अब Pizza topping वाली साइड पे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और ऊपर से डालेंगे ग्रेट किया हुआ पनीर। जितना ज़्यादा पनीर डालेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा।
जब पनीर अच्छे से स्प्रेड हो जाए तो दूसरे कुलचे के भाग से जिस पे Mayonnaise लगी थी उसे ढक देंगे। अब बस कुलचे को सेकना है। तवा हमारा गर्म हो चुका है। आप कुलचे को Butter, ghee, तेल किसी में भी सेक सकते हैं। मैं यहाँ पे Butter में सेक रही हूँ। Butter को अच्छे से पूरे तवे पे फैला लेंगे और कुलचे को दोनों साइड से सेक लेंगे। फ्लेम स्लो टू मीडियम रखेंगे। Butter कम लगे तो थोड़ा सा Butter और डाल लेंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन कलर आ जाना चाहिए जब कुलचा सिकेगा तो, तभी टेस्ट बढ़िया आएगा। तो रेडी है हमारा Stuff pizza Kulcha. देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये, खाने में तो मज़ा ही आ जाएगा। गार्निश करें इसे ग्रेटेड पनीर के साथ। बनाइए और सह परिवार खाइए। बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मैं लौटूंगी ऐसी ही और मज़ेदार और Tasty रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।